दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
दोस्त, ऐसे तो कल का इवेंट स्पेशली सेलिब्रेटिंग इवेंट था, जहां यूट्यूब कंटेस्ट के विनर्स को Hyderabad ऑफिस में बहुत ही शानदार तरीके से आदरपूर्वक उन्हें उनका पुरस्कार इनाम दिया गया। इसमें इंडिया की स्वाति श्रेया एंड सुशील कुमार सम्मानित और पुरस्कृत किए गए। बांग्लादेश के सेकंड विनर किसी वजह से उपस्थित नहीं हो सके। इस इवेंट में स्वाति श्रेया ने विश्व पटल पर भारतीय संस्कृति को उजागर किया है, इंडिया का नाम रोशन किया है। यूट्यूब कंटेस्ट का फर्स्ट विनर बनकर नहीं, बल्कि अपने जीते हुए पुरस्कार राशि में से 10% राशि ओ ब्लेस के रूप में डोनेट करके उन्हें पुरस्कार के रूप में पांच हजार डॉलर्स मिले, जिसमें से उन्होंने पांच सौ डॉलर्स दान खाते में दे दिए। इसके लिए श्रेया जी का चाहे जितना भी तारीफ किया जाए वह बहुत ही कम होगा। इस माध्यम से उन्होंने पूरे विश्व को एक मैसेज दे दिया कि हम इंडियन दान देने में, किसी के हेल्प करने में कितना आगे रहते हैं। सीईओ मिस्टर एस इस सेलिब्रेटिंग मोमेंट से काफी प्रभावित दिखे, तभी तो उन्होंने घोषणा कर दिया दूसरी प्रतियोगिता आज या मंडे से शुरू करने का। उन्होंने कहा कि मैं बहुत ही अधिक रोमांचित हूं और इस तरह के प्रोग्राम मैं बार-बार करना चाहूंगा। सीईओ मिस्टर एस ने सभी यूट्यूब कंटेस्ट विनर को बधाई दिए, साथ ही साथ मोहम्मद कमाल, मोहम्मद नजाल एंड मिस्टर नवीन का धन्यवाद भी किया, जो Onpassive को पूरे दुनिया में सबसे टॉप पे ले जाने के लिए प्रयासरत हैं। सीईओ मोहम्मद कमाल ने हमें संबोधित करते हुए कहे हैं कि आपको जीतने के लिए यहां जुड़े रहना होगा, इसमें शामिल होना होगा। उन्होंने हम सभी को Onpassive के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के सभी वीडियो को लाइक करने और उन पर कमेंट करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम दो मिलियन लोग हैं, Onpassive के लिए हर दिन कुछ न कुछ जरूर करें, क्योंकि यह आप ही के भविष्य के लिए है, आपके सक्सेस के लिए है। उन्होंने स्पष्ट कहा कि Onpassive के हर एक वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, हम साथ मिलकर जीतेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि आज का दिन हमारे लिए एक प्रेरणा है। उन्होंने सभी का धन्यवाद भी किया। मोहम्मद नजाल ने भी बधाई दी विनर्स को और उन्होंने ये भी कहा कि अगला कंटेस्ट बहुत ही रोमांचक होगा, इंडिया में शानदार चीजें आ रही हैं। दोस्त, मोहम्मद कमाल ने इस इवेंट में एक बहुत बड़ी बात कह गए हैं जो हम founding members के लिए बहुत बड़ा अपडेट है। उन्होंने कहा है कि आप Onpassive के लिए कुछ ना कुछ करते रहिए, एक दो महीने बाद आप कितने बड़े हो जाएंगे आपको यकीन नहीं होगा। हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखते रहें, बहुत कुछ आने वाला है जिसका शायद कल्पना भी नहीं किया जा सकता। दोस्त, इस इवेंट में ढिलन जी, नीरज दलवी जी, माटी डिगामो, Chris Johnson, Charles Song, Peter Surur, Robin Noble ने भी संबोधित करते हुए विनर्स को कंग्रेचुलेट किए एंड स्वाति श्रेया का दान खाते में पांच सौ डॉलर्स देने के लिए उनका धन्यवाद भी किया। दोस्त, सीईओ मिस्टर एस द्वारा दिए हुए कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स भी जान लेते हैं। उन्होंने कहा है कि इसी हफ्ते पे स्ट्रक्चर को लेकर बैठक होने वाला है financial team and legal team के साथ।
पे स्ट्रक्चर को और बेहतर बनाने के लिए बड़े लेवल पे प्लानिंग चल रही है, इसको अंतिम रूप दिया जा रहा है। इस इवेंट में सीईओ ने क्लियर शब्दों में कहे हैं कि आपको पता चल जाएगा कि यह कंपनी आपको कितना पैसे देने वाली है। हमें बिजनेस चलाने के लिए बस जरूरत का धन रखने की आवश्यकता है, बाकी सब डिस्ट्रीब्यूट हो जाना है लोगों में। दोस्त, उन्होंने रिजल्ट के रिगार्डिंग फावड़ा, जेसीबी और बुलडोजर जैसे शब्दों को यूज किए हैं कि यह बहुत ही विस्फोटक होने वाला है। अपने आप को मजबूती से बांध लीजिए क्योंकि यह एक जंगली सवारी होने वाली है। दोस्त, यकीनन हमारे सक्सेस अकल्पनीय एंड अविश्वसनीय होने वाले हैं। सीईओ ने स्पष्ट कहे हैं कि मैं आपको बहुत जल्द टॉप पे देखूंगा। दोस्त, सीईओ के कहने के अनुसार इस सप्ताह यानी एक दो दिनों में हमारे हाइब्रिड पे प्लान को फाइनल रूप दे दिया जाएगा एंड अगले सप्ताह हम तैयार रहेंगे प्रोडक्ट के कमर्शियली लॉन्चिंग के लिए। आपको शायद याद भी होगा, मैंने कल अपने वीडियो में स्पष्ट बताया था कि आज के इवेंट को लेकर मैं कुछ भी हाइप क्रिएट करना नहीं चाहूंगा और ये भी कहा था कि आज के इवेंट में क्या कुछ होगा ये तो इवेंट में ही पता चल पाएगा, बट आने वाले एक दो हफ्ते हमारे जिंदगी के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। आज के इवेंट में क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो मुझे नहीं मालूम, बट इतना उम्मीद जरूर है कि अगले एक दो हफ्तों में बहुत कुछ होने वाला है, शायद वो सब कुछ जिसका इंतजार है हमें। हालांकि कल के इवेंट को प्रमोट ही किया गया था कि इसमें विनर्स को प्राइज डिस्ट्रीब्यूट होने हैं, उन्हें सम्मानित और पुरस्कृत किया जाना है। अब कोई अपने मन से कुछ और होने का उम्मीद लगा ले ये अलग बात है, अगर कोई कुछ बड़ा होने का उम्मीद लगा ले ये अलग बात है, यह उसकी अपनी सोच है, अपनी इच्छा है, चाहे मैं हूं, आप हो, कोई भी हो। दोस्त, इस जुलाई मंथ में हम बहुत कुछ होने का उम्मीद कर सकते हैं। अब यह चाहे जिस वीक में हो, सेकंड, थर्ड या लास्ट में, अगर मोहम्मद कमाल एंड मोहम्मद नजाल इंडिया में डटे हुए हैं तो कुछ बहुत बड़ी बात जरूर होगी। अब हम बिल्कुल भी दूर नहीं है अपनी सक्सेस से, और सक्सेस भी हमारा किस लेवल का होने वाला है आप सीईओ की बातों से समझ भी सकते हैं। दोस्त, कल फ्राइडे का इवेंट स्पेशली विनर्स को सेलिब्रेट करने के लिए ही रखा गया था। जो हमारा सेकंड यूट्यूब कंटेस्ट स्टार्ट होने वाला है वह या तो आज से होगा या मंडे से स्टार्ट होना चाहिए। बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना है इसमें, हो सकता है अगला ही विनर आप हो। हालांकि लाखों लोगों में विनर सिर्फ दो चार पांच लोगों को ही बनने हैं, चाहे कोई कुछ भी कर ले, बट इसमें हमारा जाता ही क्या है, कौन सा इसके लिए हमें कोई पैसे पे करने हैं या कोई हार्डवर्क करना है। ऐसे भी हम यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखते ही रहते हैं, कभी-कभी लाइक भी करते हैं, शेयर भी करते हैं और कमेंट भी कर देते हैं। बस वही काम हमारे Onpassive ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ करना है, एक्स्ट्रा तो कुछ करना नहीं है। और सबसे बड़ी बात कि इससे कंपनी का किसी न किसी माध्यम से ग्रोथ ही होना है और इसी के ग्रोथ से तो हमारे भी सक्सेस जुड़े हुए हैं। हालांकि ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस यूट्यूब कंटेस्ट के रिगार्डिंग अभी भी बहुत सारे founding members एक्साइटेड नहीं हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि यह एक तरह का लकी ड्रा है जहां भाग तो लाखों लोग लेंगे बट विनर सिर्फ दो चार पांच लोग ही बन पाएंगे। उन्हें इंतजार है सभी के वैलेट में एपल्स आने का, सभी के विनर बनने का, सभी को सक्सेस मिलने का। दोस्त, आपके बात भी बिल्कुल सही है। दरअसल इस यूट्यूब कंटेस्ट का हमारे मिलने वाले सक्सेस से कुछ भी लेना देना नहीं है।
इस तरह के कंटेस्ट से नए यूजर्स आकर्षित होंगे, Onpassive के साथ डीपली जुड़ाव होगा उनका। अगर देखा जाए तो इससे फायदे हम ही को होने हैं। यह दरअसल सभी founding members या यूजर्स को एक्टिव रखने का एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी हो सकता है। बहुत सारे लोग अभी भी अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पाते हैं, वैसे लोग भी धीरे धीरे इन सब के जरिए एक्टिव होने लगेंगे। Onpassive के वीडियो देखकर उन्हें समझ आने लगेगा कि हम दुनिया के कितने बड़े ऑर्गेनाइजेशन के पार्ट हैं और यहाँ पे किस स्तर पे हमारी जिंदगी बदलने जा रही है। वे Onpassive को और करीब से देख पाएंगे, समझ पाएंगे। दोस्त, आज मैं नाउमीद या निराश या निगेटिव या मायूस जैसे शब्दों का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करने वाला हूं, क्योंकि इन सब का अब कोई मतलब ही नहीं है हमारे जीवन में। हम बस कुछ ही दिनों में उस लेवल पे जाने वाले हैं जिसका वाकई हम कल्पना नहीं कर सकते। और क्या किसी के नाउमीद, निराश, मायूस या निगेटिव होने से आज की आज एप्पल्स आ जाएंगे हमारे वैलेट में? अगर ऐसा करने से आ जाएंगे तब तो ठीक है, और अगर ऐसा करने के बाद भी यह आज की आज नहीं आने वाला तो फिर मतलब ही क्या है कुछ भी निगेटिव सोचने का। हमें तो अब हर हाल में एक्साइटेड रहना चाहिए, अपने मिलने वाले सक्सेस को सोचकर, मिलने वाले अचीवमेंट को सोचकर, उसे फील करके। दोस्त, हमें किसी भी हालात में हमें सिर्फ दो चीजें सोचने की जरूरत है कि क्या थोड़े देर होने से हमें Onpassive से दूर हो जाना चाहिए, या कुछ ही दिनों बाद मिलने वाले बड़े अचीवमेंट के लिए हमें यहाँ पूरे एक्साइटमेंट के साथ जुड़े रहना चाहिए। जाहिर सी बात है, कोई भी founding members चाहे उसके हालात कैसे भी हों, वह Onpassive से दूर होने के बारे में कल्पना भी नहीं कर सकता। जब इससे दूर होने के बारे में कोई कल्पना तक भी नहीं कर सकता तो फिर निगेटिव जैसे, निराशा जैसे, मायूसी जैसे, हतोत्साहित जैसे या नाउमीद जैसे शब्दों को अपने दिमाग से बाहर निकालकर हमेशा के लिए फेंक देना होगा, क्योंकि हम कुछ ही दिन बाद अपने जिंदगी की सबसे बड़ी जीत हासिल करने वाले हैं। मुझे पूरा उम्मीद है बहुत ही जल्दी कारपोरेट इवेंट होने का अनाउंसमेंट होना चाहिए। जब हमारे प्रोडक्ट्स के रैपिंग वगैरह फाइनल स्टेज में है तो मुझे नहीं लगता है कि एक आध हफ्ते से अधिक समय लगेगा इसे मार्केट लेवल पे लॉन्च होने में। और आपको इतना तो जरूर मालूम होगा कि हमारे पेड प्रोडक्ट्स के कमर्शियली लॉन्च होते ही सब कुछ स्टार्ट हो जाना है, चाहे वह पे प्लान हो, पैकेज हो, 97 डॉलर्स हो, केवाईसी हो या हमारे वैलेट में आने वाले एप्पल्स हो, सब कुछ शुरू हो जाना है, क्योंकि सभी एक दूसरे से इंटीग्रेटेड हैं। दोस्त, जिंदगी में परेशान सभी हैं, सबको जरूरत है पैसों की, क्योंकि पैसे से ही सब कुछ होना है। पैसों की जरूरत मिस्टर एस को भी है। बिना कमाई के हर महीने इतने सारे खर्चे, आखिर ऐसा कब तक चल सकता है? हर महीने उन्हें बहुत बड़ा अमाउंट खर्च करना पड़ता होगा Onpassive के निर्माण के लिए। हमसे कहीं अधिक जरूरत सीईओ मिस्टर एस को होगा रेवेन्यू जनरेट करने का। इसलिए बिंदास रहिए, बहुत ही जल्दी हमारे सक्सेस शुरू होने वाले हैं। दोस्त, यह समझने वाली बात है, आखिर सीईओ मिस्टर एस जानबूझकर क्यों देर करना चाहेंगे, इससे उनको क्या फायदा होने वाला है? वे खुद बेचैन होंगे जल्दी से जल्दी Onpassive को धरातल पे ला देने के लिए, हमारे इनकम, हमारे सक्सेस स्टार्ट कर देने के लिए। बहुत जल्दी परिवर्तन होना है दोस्त हमारे लाइफ में। हमारे पे स्ट्रक्चर, हाइब्रिड पे प्लान को अंतिम रूप दिया जा रहा है, क्योंकि बिना पे प्लान, मार्केटिंग प्लान का बिजनेस कैसे रन कर पाएगा, किसको किस हिसाब से कैसे कमीशन मिलना है, ये सब पे प्लान से ही स्पष्ट हो पाएगा।
मैं कोई हाइप क्रिएट नहीं कर रहा हूं, यह मुझे पूरा भरोसा है, ऐसा मेरा अनुमान है कि एक दो हफ्तों में हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। पूरे एक्साइटमेंट के साथ OnPassive and back office से जुड़े रहें। good news हमें कभी भी मिल सकते हैं।
आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।